नमस्कार दोस्तों सागत हैं आप सभी का YFM Security में दोस्तों ANPR Technology काफी जादा इस पर सवाल आते हैं और काफी जादा जो है कई वीडियो भी आपने देखे होंगे जिसमें कि ये बताया गया है कि normal HD camera या फिर IP camera में कुछ settings को कर लें तो आपको ANPR की technology मिल जाएगे बट ये बात बिल्कुल से सत्य नहीं है इस पर एक बहुत बड़ा कारण है क्योंकि ANPR जो होता है automatic number plate reader या पिर आपका license plate reader जो ये technology है इस technology से inbuilt जो camera होते हैं उसमें काफ़ी ज्यादा software implement होते हैं और अलग लग चीज़ें implement होते हैं जिस कारण से वह वहिकल के number plate को read कर पाते हैं उसको database में save कर पाते हैं और इसके साथ-साथ database में save तो कर लिया अगर मान लिजिए कि जो number plate है वह अलग तरीके से लिखा हुआ हो दूसरे languages में लिखा हुआ हो तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे तो इस कारण से company ने इसमें अलग अलग तरह की language भी implement की हुए तो काफी चीजें हैं आज समझ लेते हैं कि NPR technology काम कैसे करती है इससे काफी आसानी हो जाए आप सभी को यह समझना कि आखिर कौन से camera को purchase करें और आखिरकार यह बिलकुल अलग टेकनोलोजी कैसी है देखिए NPR एक टेकनोलोजी है जिसके माधेम से आपका वो कैमरा जो है वहिकल के नंबर प्लेट को यानि कि वहिकल रेजिस्ट्रेशन मार्क वी आर एम इसको करते है इन सौट फॉर्म में उसे एडेंटिफाई कर पाती है और उसे सेव करके रख पाती है इसमें एक सॉप्ट वेर भी होता है जैसे OCR करता है यानि कि ऑप्टिकल करे एक निया जो है यह जिरो फूर्डी ऐसे करके लिखा हुआ उसे जो है वह रीडिकर पाता तो रीड कर पाता जिसका रख से लाइसे स्प्लेट को रिड़ करना असान हो जाता है आपके कैमरे के लिए इसके अलावा आपका जो एन पी आर वाद दो टेक्नोलॉजी पर जो है जिसमें बगरे लिखा हो किसी भी तरीके से हो आपको vertical हो horizontal किसी भी तरीके से उसे read करती है read करके आपको screen पर दिखा देती है और जो heat data होता उसे database में store कर लेती है अब store करने से आपको फायदा क्या होता है अगर by chance कोई भी miss happening होती है तो आपको एक data sheet पे PDF form पे आप pen drive पे निक details है तो वह आपको मिल जाएगा एक hard copy में PDF में जिसे आप print करा सकते हैं कहीं पर भी तो वह आपको सुविधा देती है एंप टेक्नोलोजी इसके अलावे multi language support फीचर भी अब लेवल है जो मैंने अभी अभी आपको कहा कि मालते Chinese में लिखाओ या को local language में लिखाओ तमील में लिखाओ ते लोगों में लिखाओ तो कैसे पकड़े तो उस हिसाप से डिजाइन किया गया अलग अलग country के local language के इस software को company design करती चाहिए वह विजन ओ डवाओ या other brand के camera हो अगर मैं बात करूँ model number को तो मैं आपको बता देता हूं DS-2CD 7A46GO-P-IZHS एक और model हमें DS-2CD 7046GO-E-IHSY इसमें अलग-अलग और भी series है तो यह आपके NPR inbuilt IP camera है इसमें अगर आप NVR के बात करें कि के series में आप लगाने कि अगर इच्छोग है तो नहीं लगाईए यह आपका I-Series में compatible है NXI जो project series है उसके लिए compatible है तो आपको I-Series में जाना होगा अगर आप software की बात करें तो IVMS नहीं आपको Hicks Central के professional software में इसे देखना होगा ताकि आपका data collection आसाने से हो सके बेहतरी तरीके से हो सके और अलग-लग brand के भी अलग-लग software आते हैं तो कूल मिल यह technology है NPR की अगर आप normal IP camera के बात करें तो normal IP camera में HLC आप बढ़ा दे या BLC घटा दे यह एक बड़ी बात नहीं है हाँ मैंने एक बहुत बड़ी बात आप सभी को बताया थी जो आपका subtle speed जो होता है जितना fast subtle speed होगा आपके IP camera में तो वो थोड़ा चमता उस camera की बढ़ जा बस उसको आप जो है analog को आप जो data form पे save करके नहीं रख सकते हैं क्योंकि आपके उस system में वो चीज़ें हैं ही नहीं इसलिए आपको अगर number plate से related काफी जादा समस्या है कि नहीं हमें number plate देखनी है domestic ने commercial purpose से क्योंकि domestic purpose में बहुत मुस्किल होता NPR technology के system को use करना तो आप domestic में आपके लिए बहुत मुस्किल है यह commercial आप NPR technology को use कर ले तो वह बेतर होगा आप सभी के लिए उम्मिद करता है वीडियो आपको काफी लाब पहुचाएगी